दर्सक जिस film की रिलीज का इतनी बेसबरी से इंतजार कर रहे थे फाईनली वो film कल रिलीज होने वाली है हम बात कर रहे हैं रित्यक रॉशन और टाइगर श्रॉफ की बड़ी एक्शन फिल्म वार की जिसकी हर तरफ जोरों से चर्चाय और तारीफे हो रही है बता दे कि इस फिल्म के एडवांस बुकिंग बीते शुकरवार शुरू हुई और आप यकीन नहीं करेंगे मैं इस दो दिनों में वार फिल्म की बंपर एडवांस बुकिंग मिली है और इसको चार दिनों के अदर अब तक की सबसे ज़्यादा एडवांस बुकिंग भी मिल चुकी और इसने कई रिकॉर्ड तोड़ दी है तो आज हम बात करने वाले हैं वार फिल्म ने रिलीस से पहले जो रिकॉर्ड तोड़े हैं उनके बारे में दोसो आपको बता दिकि रित्तिक औलव ताइगर एक साथ आना एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है इन दोनों को एक्शन मोड में देखना एक बहात बड़ा रिकॉर्ड से कम नहीं है अगर बात करें इसके सबसे पहले record की तो maker ने दावा किया है कि सबसे बड़ी action film होने वाली आप तक आपने बॉलिवूड में इस तरीके की action film नहीं देखी होगी तो ये खुद एक record हो गया वहीं अगर दूसरे record की बात करें तो इसने अपने release के साथ 20 करोड के advance booking ले ली है और अभी मातर 3 ही दिन हुए है और आज का दिन पूरा बाकी है अब देखना दिल्चस्प होगा कि आज के advance booking मिला कर आसानी से 30 से 35 करोड की advance booking ले सकती है जी हाँ दोस्तों और इसमें कोई दोर आये नहीं कि अगर ये दोस्तों आपको क्या लगता है क्या ये उसका record तोड़ पाईगी साथी साथ अगर और भी इसके record की बात करें तो इस फिल्म के अंदर गाने आपको कम मिलने वाले हैं जिस वजह से स्क्रीन टाइम आपको जो एक्टर्स को है वो जादा दिया गया है जहां इसके अंदर एक 8 मिनिट से लेकर 15 मिनिट का एक ऐसा सीन होने वाला है जिसके अंदर आपको टाइगर शॉफ ऐसी fight करते वे नज़र आएंगे जो कि बिना किसी cut scene के लिए गई है हाँ दोस्तों ये बॉलिवूड में पहली बार है जब टाइगर शॉफ जैसे किसी कलाकार ने बिना cut के लगातार action scene दिया है इसे जानने के बाद रितिक रोशन खुद हैरान रह गए थे यानि कि फिल्म रिकॉर्ड की भरमार है और रिलीज होने के साथ ये पहला दिन का box office collection का record भी बना सकती है दोस्तों आपको क्या लगता है कि फिल्म box office पर कितनी कमाई करेगी आपके इतने excited है वार के लिए हमें comment करके अपनी राइज ज़रूर बताएं सब्सक्राइब करें देखो देखो जुड़र हमारे साथ क्योंकि यहीं मिलती है आपको Bollywood से जुड़ी है हर कबर सबसे पहले